हलो नमस्कार जहन स्वागत आप सभी का दिगम मंतरा पर मैं विकास गुपता हाजर हूँ आपके बीच एक और नए वीडियो के साथ जहां डिसकस कर रहे हैं के वीएस पीजीटी कॉमर्स के टॉपिक वाइस तो यह जो सिरीज है यह कॉंटिनियूसली हमारी चल रही है पिछले काफी टाइम से और इसमें अब और भी ज्यादा तेजी आ गई है जब से के वीएस की डेट्स अनाउंस हुई है क्यों क्योंकि आपके लिए टॉपिक वाइस एमसी क्यू करना जादा जरूरी है ताकि आप आपको हर एक कॉंसेप्ट के बारे में पता चल सकें और साथ साथ में आपको ये भी आइडिया हो जाए कि किस टॉपिक से किस तरहा का जो एमसी क्यू है वो प्रपेर किया जाता है तो कुल मिला करके एक जो फुल फ्लेक प्रपरेशन है हम लोगों की वो हम लोग कर रहे है और वो continue है और वो कब तक आपके जो exam है तब तक वो चलती रहेगी लगबख 16-17 के बीच में आपको जो exam है वो scheduled हो जाना चाहिए तो कुल मिला करके आप अपने accounts जो days है वो accounts कर लीजे कि कितने दिन बचे हैं उसमें आपको preparation कैसे करनी है कितनी preparation आपकी हो चुकी है कितनी ब problem हमें आने वाली है ठीक है तो आसानी से उन चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं cover up कर सकते हैं material जो है वो आपको available हो ही रहा है जो questions है वो आपके पास available हो ही रहे हैं और topic वाइज ही करा रहा हूं और साथ साथ में telegram पर भी आपको जो quiz है वो continue है 40 questions per day का तो कुल मिला करके 100 questions अग मैं तो लगा हुआ ही हूं मेरा 100% और लग लग सारा समय इन सब चीजों में जा रहा है तो यह कि questions को prepare करना उसे फिर type करना और वो बहुत सारी चीज़ें हैं है ना फिर MCQ पर करना telegram के लिए खुछ स्तियार करना तो जब मेरी तरफ से इतनी मैनज चल रही है तो आप लोग आप लोग अच्छे तरीके से करते हुए चलेंगे तो अपनी जो स्ट्रेटेजी है वह बहुत अच्छे से prepare हो जाएगी और वैसे भी अगर आपको किसी भी गोल को चीव करना होता है तो उसके लिए स्ट्रेटेजी बहुत जादे इंपोर्टेंट जो है रोल प्ले करती है तो अपनी कुछ एक स्ट्रेटेजी बना करके चलिए जहां पर आप सक्सेस होली अपने जो एक्जाम है उसको क्वालिफाई कर सकें यह बात ध्यान में रखनी है कि आपको दूसरा आप्शन नहीं रहना है अब की बार के वियस पार तो यह चीज अपने में बिल्कुल सेट बठा लेनी है अपकी बार मतलब के वियस पार ठीक है ना और बाकी जो भी लोग यूट्यूब पर जुड़े हुए हैं और अगर वो टेलिग्राम ग्रूप पर नहीं जुड़े हैं या बाकी के सोशल पर नहीं जुड़े हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो ह मैं आपको चेक करने का तो आप इस बार एक बार जड़ा इन सब कूप भी ऐस कंसीडर कर ले ठीक है ताकि कि इसी भी तरह कि कोई प्रॉब्लम ना हो दूसरा एक यह है कि अभी थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पा रहा है, थोड़ा सा यह बिलकुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, तो ताकि जिससे मैं आपकी जो पीडियो बगेरा है, या उन सब पर काम कर सोकों और आपको वो शेर कर सोकों, तो इस चीज को लेकर के थ कितने टाइम नहीं मिल पा रहा है कि नहीं को मैं यहीं जाच करके भी थे लिये प्रेस्थ कि और टीयुकर हैं अगर है कोई कोई कौई पल हूँ है जहां पर हम बात करेंगे बισुन studies के कुछ और बहतरीन topics और mcqs के बारे में जो कुछ नए है तो पहला जो हमारा देख लेते हैं कि किंसे related है business environment और planning बिजनिस environment और planning को लेकर के आज हम लोग जो है mcq करने वाले हैं तो definitely यहां से अब आपको एक-एक business environment और planning के बारे में पता चल जाएगा ठीक है चलिए शुरू करते हैं अपना पहला कोशन आज का यह रहा पहला कोशन आपका आपके सामने which of one of the following is not a feature of business environment जो हमारा website वातावरण होता है उस में से निमन में से कौन website वातावरण की विशेष्टा नहीं है नहीं पूछा है uncertainty, interdependence, complexity या stability uncertainty का मतलब क्या होता है कि जिसके बारे में आपको पता ना हो interdependence जो एक दूसरे से संबंदित हो complexity जिसको समझना आसान ना हो stability जहाँ पर एक consistency हो consistency मतलब इस्थिरता तो बताईए इन में से कौनसा सही option आपका जाने वाला है कोशिश परियास ये कीजिएगा कि जो आप MCQ पढ़ रहे हैं साथ-साथ आप उनके जो है answers भी comment करते रहे ताकि आपको पता चल सके कि आपकी preparation कैसी है तो stability जो है इसका correct answer चला जाएगा next proper understanding of business environment is not a prerequisite for अगर जो आपका website वाता वरण है उसकी सही तरीके से समझ निमन में से क्या नहीं है नहीं not tapping of useful resources identification of opportunities or threats formulation of strategies better coordination of employees effort पताईए not a prerequisite पहले से अगर आप business environment को अच्छे से समझ लेंगे तो आप उसके accordingly जो अपनी resources है उनको क्या कर पाएंगे उनको क्या कर पाएंगे arrange कर पाएंगे आप अपने लिए जो भी अवसर है और जो भी आपको नुकसान है उनको भी आप चेक कर पाएंगे और आप जो अपने employees हैं उनके साथ उनके साथ क्या कर पाएंगे coordinate कर पाएंगे कि किस तरीके से आपको अपनी planning वगेरा करनी है वो सारी चीज़े हैं बस आप क्या नहीं करते हैं, आप formulation of strategies नहीं करते हैं, क्या नहीं करते हैं, formulation of strategies, ठीक है, दा government of India launched make in India initiative in September 2014 to increase FDI in 25 sectors, तो जो आपका foreign direct investment, FDI बने foreign direct investment, परत्यक्ष विदेशी निवेश, तो अज़ आपका परत्यक्ष विदेशी निवेश है, उसको लेकर के, वो 25 जो sector है, उसमें बढ़ा आना था, तो जो बारतीय सरकार है, उसने एक initiate लिया था, क्या make in India, अब आप बहुत सारे जो products उन पर देखते होंगे, make in India लिका हुआ होते हैं, तो ये कब लिया गया था, September 2014 में, इसका प्रभाव क्या पड़ा, जो FDI आई आना था, वो बढ़ गया, कितना परसेंट, 48 परसेंट, किस से, जब से make in India लॉंच हुआ, उसके बाद से, तो कुल मिला करके कहानी ये है, कि भारत सरकार ने एक प्रोग्राम लॉंच किया, क्या, make in India, 2014 में, वहाँ पर उन्होंने 25 सेक्टर्स में, FDI को अलाव करा, तो FDI जो है, वो 48 परसेंट से बढ़ गया, ये किसका उधारण है, demonetization, privatization, liberalization या globalization, बताइए, correct answer क्या होगा, देखे, FDI की बात बेशक हो रही है, लेकिन ये globalization नहीं होगा, क्योंकि, जो आपने FDI किया है, वो आपने foreign investment को attract करने के लिए क्या है, तो इसका मतलब ये कि जो trade हो रहा है, वो आपके देश के अंदर ही होगा, तो globalization तो ये होगा नहीं, liberalization, privatization, privatization में company, sorry जो government है, वो किसी का भी disinvestment नहीं कर रही है, तो ये privatization नहीं हो सकता, और जो demonetization होता है, वो legal tender होता है, इसका मतलब क्या है, जितनी भी हमारी currency होती है, क्या होती है, जितनी भी हमारी currency होती है, वो legal tender पर चलती है, किस पर चलती है, legal tender पर, जब तक ये legal tender रहेगा, तब तक वो currency है, वो legal रहेगी, और जैसे ही government इसे legal tender को cancel कर देती है, वैसे ही वो जो currency होती है, वो उसका legal right होता है, वो क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो उसी को क्या का गया है, demonetization का आगया है तो इसमें बेटा एक ही बचता है that is liberalization और बात भी सही है सरकार ने liberalization का मतलब क्या होता है rules और regulations में क्या कर देने flexibility ले आ रहा कि हमने अपने 25 sectors में flexibility कर दी है आप आईए और investment करना शुरू कीजिये according to a report by the India Staffing Federation ISF India has merged as the 5th largest market worldwide in flexi staffing in 2018 and the country would have 6.1 million flexi workforce by 2021 तो ये क्या शो करता है ये हर्यारा, Gujarat, Karnata, Kampi और Telangana are the states with high growth potential for flexi staffing but Andhra Pradesh topped the list of states with favorable business environment identify the features relativity है, dynamic है, uncertainty है या interrelatedness है बताईए क्या होगा dynamic है, क्या यहाँ पर किसी भी change की बात की जा रही है बताईए, क्या यहाँ पर किसी भी change की बात की जा रही है नहीं, नहीं ना, तो ये तो होगा नहीं क्या यहाँ पर किसी भी, किसी भी क्या कह सकते है uncertainty को क्या कह सकते है भई, जो है कि भई, लाब और हानी हो सकती है क्या हो सकता है लाब और हानी हो सकती है इसका मतलब है, जहाँ पर आपकी निश्चित्ता ना हो क्या ना हो, जहाँ पर आपकी निश्चित्ता ना हो बताईए, बात समझ आ रही है इसके बाद आते हैं तो ये भी नहीं होगा इसके बाद आते हैं इंटर रिलेटेडनेस क्या आते हैं इंटर रिलेटेडनेस तो इंटर रिलेटेडनेस क्या होता है जो एक दूसरे पर निरभर होते हैं क्या होते हैं एक दूसरे पर निरभर होते हैं तो क्या यह यह यहाँ पर एक दूसरे पर निरभरता की बात हो रही है, यह भी गलत हो गया, तो आपके पास एक ही option बचता है, that is a, जिसको हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, इसको हम relativity कहते हैं, अब सर यह हमें पता कैसे चला, देखो यह तो उनके लिए है, जिनको नहीं आता, इसका answer बाकी जिनको आते हैं उनके लिए क्या देखो यहाँ पर यह रहा है फ्लैक्षी वर्कफोर्स है तो यह क्या दिखा रहा है हर्याना गुजरात अच्छा एक बात बताओ क्या सभी जगा पर working condition एक हो सकती है नहीं तो ऐसा environment जो place to place क्या होते हैं अलग अलग होता है उसको हम क्या बोलते हैं relativity बोलते हैं क्लियर है मतलब environment का अपनी जगा से रिलेट होना जैसे जहां मैं बैटा हूँ वहाँ का atmosphere अलग है लेकिन जहां पर आप बैटेओं वहाँ का atmosphere क्या अलग है तो हो सकता है कि जितना comfortably मैं यहाँ पर काम कर पाता हूं उतना comfortably मैं वहाँ ना काम कर पाता हूं या जितना comfortably मैं वहाँ काम कर सकता हूं उतना comfortably मैं यहाँ काम ना कर पाता हूं तो इसका मतलब क्या है कि यह place to place क्या होता है चेंज होता है तो उसी को relativity कहा गया है The Government of India has recently come up with an amendment of Companies Act 2030 Recent में हमारा Companies Act में क्या हुआ था? Amendment हुआ था? Changes हुए थे किसके रिगार्ड? CSR Corporate Social Responsibility क्या? Corporate Social Responsibility और यह किस का? किस Environment का प्रकार है? Political, Legal, Economical या Political दोबर आ गया? चलो कोई बात नहीं पॉलेटिकल होगा इसको None of these कर लो चलो None of these बताइए CSR Corporate Social Responsibility अगर आपने मेरे सारे वीडियो देके हैं तो पीछे मैंने एक वीडियो में शेर डिसकस किया था आपसे कि हर कंपनी को अपने पिछले तीन सालों का तीन सालों का 2% जो रेविन्यू हुआ है रेविन्यू है उसको 2% CSR Corporate Social Responsibility में कर्च करना जरूरी है तो इसका मतलब क्या है यह लीगल हो गया और वैसे भी जहां पर एक्ट की बात होती है वो लीगल ही हो जाता है इन में से एकोनोमिक एन्वार्मेंट का कोन सा उधारन है Economic Money Supply in the Country Composition of Family Constitution of the Country Consumer Act यह दोनों तो हो जाएंगे आपके लीगल यह हो जाएगा आपका सोशल और यह हो जाएगा आपका एकोनोमिकल बताइए बात समझ आ रही है चलिए आगे बढ़ता है When was economic reform program introduced in the Indian economy Economic reforms कब हुए थे 1991 में हुए थे कब हुए थे 1991 जब new industrial policy adopt की गई थी जिसको हमने new economic policy का भी नम दिया था Which factor does not help in globalization globalization में कोन से factor affect नहीं या help नहीं करते है Investment in infrastructure बिलकुल करेगा Removal of government control बिलकुल करेगा Tariff regime या tax concession बिलकुल करेगा जितना आप tax कम कर दोगे उतना ज़्यादा आपका जो export है वो बढ़ जाएगा जैसे for an example अभी अगर आपसे कहा जाए कि जो ज़्यादा तर organization है आज की date में वो इंडिया में अपने आपको registered कराने की जगापर जो Singapore है कहाँ पर Singapore तो जो Singapore है वहाँ पर अपने आपको ज़्यादा registered कराना prefer कर रही है क्यों क्योंकि यहाँ पर जो tax rate है वो 20 plus और जबकि Singapore में शायद 17 something है तो इसका मतलब क्या है tax concession तो फरक डालता है डालता है तो कौन सा नहीं होगा tariff रजाए आपने सुना होगा कि सरकार क्या कर देती है सरकार बिलकुल प्लास्टिक पर क्या कर देती है कोई भी व्यक्ति प्लास्टिक का यूज नहीं गरेगा तो उस पर अच्छे खासे डिबिट भी होती है तो यह क्या है जहाँ पर भी ban वाली word आजा तो वो हमेशा किस में कनवर्ट हो जाता है जैसे आपने कहा आप मेट्रो गया तहीं पर भी बस स्टैंड पर गया तो वाँ पर लिखा हुआ होता है smoking and drinking is prohibited here otherwise the fine will be charged of rupees 5000 and 1000 whatever be that तो वो क्या condition मन जाती है लीगल वाली clear है यहां तक चलिए which concept refers to sale of public sector share to partially cover the fiscal deficit सरकार क्या करती है जैसे BSNL है तो BSNL है अब सब को पता है कि BSNL क्या है वो बहुत उसकी जो performance है क्या है उसकी जो performance है वो बहुत जादा कम है और वो continuously क्या होती चली जा रही है down ही होती चली जा रही है तो ऐसे में जब उसकी performance down होती चली जाएगी तो उसका जो revenue है वो भी क्या होता चला जाएगा और down होता चला जाएगा तो जब उसका revenue down होता चला जाएगा तो उसका impact ये पड़ेगा कि जो government expenditure है वो क्या होते चले जाएगे बढ़ते चले जाएगे और जब वो बढ़ते चले जाएंगे तो ये government पर extra burden आदेंगे तो उस burden को remove करने के लिए government क्या करती है government उनके कुछ जो shares होते है उनको private हाथ में बेज देती है किस में बेज देती है private हाथ में बेज देती है ताकि वो जो सारा deficit हो रहा है सारा का सारा जो नुकसान हो रहा है व बात समझ में आ रही है कुछ ये लोग भी beer कर लें तो उस चीज को क्या कहा जाता है privatization, liberalization, disinvestment या licensing बताईए तो कुछ लोग इसको privatization करेंगे बट इसको कहते है disinvestment क्या कहा जाता है disinvestment क्लियर है न ये वाली बात चलिए आगे बढ़ेंगे तीक है अब समझ आ गया होगा आपको privatization और disinvestment में आंता what are नवरतना companies दो होती है न महारतन और नवरतन एक बार इनको देख ले न profit making private companies तो नवरतना private तो नहीं होती है ये तो गलत बात हो गई तो जब ये गलत हो गया तो ये भी गलत हो गया अरे ये तो दो ही option बचे है profit making public sector company तो ये वाला बेटा हो जाएगा गलत तो आपके पास एक ही option बचता है profit making public sector company ये ऐसी company है जो क्या कमा रही है profit कमा रही है ठीक है demonetization refers to क्या demonetization refers to तो demonetization किसको refer करता है reducing the value of currency devaluation of the currency scrapping the currency in the use या all of these तो जो भी all of these पर जा रहे है उनको मैं कर देता हूं गलत अब आपके तीन option आपके सामने बता ही इन तीन में से कौन होगा अच्छा ये बास बता हो आपके बास 100 रुपी है क्या उसकी value reduce करना demonetization क्यालाता है नहीं क्या उसको devalue कर देना demonetization क्याला नहीं लेकर उसको scrap में बदल देना क्या क्या आप दे pinch हो गए तभी तो वह demonetization हुआ, budgetary support to public sector has increased as a consequence of the LPG, LPG का मतलब क्या था, liberalization, क्या है, liberalization, privatization, और globalization, तो ये तीन इसके क्या है, basic fundamental है, LPG के, अब मुझे ये बताए, LPG जब introduced हुआ, तो उससे जो public sector था, government का जो sector, अमने जो fiscal policy है, उसको budgetary support उसका बड़ा या नहीं बड़ा, तो true or false, false, क्या होगा, false होगा, ठीक है न, चलिए, आगे बढ़ते हैं, increase in the sensex after lock सभा election is an example of which environment, जिसे अभी के 2024 में आपके लोक सभा election होने वाले हैं, क्या होने वाले हैं, लोक सभा election होने वाले हैं, अब उसमें कोई ना कोई तो नहीं गावर्मेंट चुन करके आईगी, अब जैसे suppose करो उसमें कोई भी गावर्मेंट है, वो चुन करके आती है, जैसे suppose करो अभी अमारी जो है, NDA की गावर्मेंट है, BJP, सपोज करो, let, अगर यही 2024 में क्या करती है, रूल करती है, यहना, leading party बनती है, और तो उसका impact, sensex पर कुछ तो पड़ेगा, वही उसका impact जो है, वो sensex पर कुछ तो पड़ेगा, गवर्मेंट के बदलने पर sensex पर भावित होते हैं, sensex क्या होता है, Bombay Stock Exchange का, जो index number है, उसको sensex का आजाते है, ऐसी national stock exchange का, जो sensex, sorry, क्या कहते हैं, अपका, index number है, उसको nifty का आ जाता है, तो दोनों पर फरक पड़ता है, तो जो sensex बढ़ेंगे या कम होंगे, तो वो किस environment, किस वातावरण के तहत बदले जाएंगे, लीगल, political, economical या social, क्योंकि यहाँ पर प्रभाव पड़ रहा है, वो government party के होने से प्रभाव पड़ रहा है, किस के होने से प्रभाव पड़ रहा है, government party के होने से प्रभाव पड़ रहा है, तो यह political में convert हो जाएगा, लेकिन अगर यहाँ पर लोकसभा का जिक्र नहीं होता सिर्फ यह होता है increase in sensex तो वो कौन सा dimension है environment का तो भी economical चला जाएगा clear है यह वाली बत चलो आगे बढ़ता है standards should be dashed so that they can be modify as per the changes taking place in the business environment जो हमारे standards होते हैं वो किस तरह के होते हैं ताकि जो हमारा website वाता वरण है उनमें अगर मैं किसी भी तरह से बदलाव करना हो तो उन बदलावों को हम आसानी से क्या कर सकें उन बदलावों को हम आसानी से कर सकें तो जब यह भी बदलाव वाली बात आती है तो वो static होते नहीं है जिने आप अपनी सुविदा के अनुसार क्या कर सकते हो तो 15 के बी के साथ जो है हमारा वो कौश आंसर चला जाएगा next हमारे सामने आता है since more number of people have become more beauty जितने ज़्यादा लोग आज की डेट में हो रहे हैं वो उतने ज़्यादा खूबसूरत और health conscious हो रहे हैं है ना हमारे देश में और ये देखा भी जा सकता है ठीक है ना तो इसका मतलब क्या है कि उनको present करने के लिए health और beauty इस पाज और जो wellness clinics है उनकी भी जो मातरा है वो भी क्या होती चली जा रही है बढ़ती चली जा रही है तो आप इस तरह तो ये किस environment की तो ये जो environment है ये किस environment की विशेशता है बताएए क्या ये external force है क्या ये dynamic है क्या ये interrelated है क्या ये relativity है अच्छा एक बात बताओ जैसे suppose गोरो PGT commerce है तो PGT commerce आप KVS PGT commerce की preparation कर रहे हो अब PGT KVS commerce का मैंने देखा कि कहीं पर भी आपको जो एक brief content होता है वो available नहीं है तो मैंने क्या किया मैंने कहा कि नहीं वही बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो costly courses हैं उनको afford नहीं कर पाते हैं costly क्या वो nominal भी afford नहीं कर पाएंगे तो मैंने कहा कि मैंने किनिशेट लिया कि नहीं भई मैं अधिगम मंतरा पर अब से जो free of classes हैं वो provide कर रहा हूँगा तो पहले मैंने क्या देखा कि किसी चीज की demand बढ़ रही है अब फिर जैसे ही KVS की date आई KVS की date आते के साथ ही तुरंद मुझे क्या करना पड़ा strategy change गरनी पड़ी कि पहले मैं content दे रहा था और content के बाद mcq आ रहे थे फिर मुझे लगा की नहीं भी अब मुझे क्या करना है अब मुझे जादा से जादा mcq कराने है लेकिन content और concept भी हो जाना चाहिए बच्चों का तो इसलिए मैं mcq series ले आया तो कुल मिला करके अगर आप देखेंगे कि ये दोनों एक दूसरे पर क्या हो रहे है निर्बर हो रहे हैं तो ये कही ना कहीं किसकी बात करता है इंटर-relatedness की बात करता है clear होगी ये वाली बात चलिए दपी अम प्राइम मिनिस्टर हाज गिवन a relief package of 5 कोरोड this is related to which dimension of business environment जो हमारे प्रधान मंत्री है उन्होंने एक relief package दिये किसका 5 कोरोड का अब वो किस business environment के dimension से relate होता है क्या ये political है social है economical है ये legal है बताइए correct answer क्या होगा जैसे suppose गरोई को धारन के तोर पर ना मान करके चलिए कि कोई industry है जैसे MSME sector है तो small industry में जो आप क्या हाथ के बरतन बनाने वाले जो है industry है तो वो धीरे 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 क्या होती चली जा रही है वो खतम होती चली जा रही है अब government की knowledge में ये वाली बात आई कि बही नहीं industry तो जल्दी खतम हो जाएगी और अगर industry खतम हो गई तो जो बहुत सारे ऐसे लोग है जो हाथ से चीज़ें बनाते हैं तो उनके रोजगार खतम हो जाएंगे और जो दे उनकी भूक मरी जो है और ये सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी बढ़ जाएंगी ये वाली बात आगी बात समझ में तो इसका मतलब यह है कि तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं है तो कहीं ना कहीं उनको सपोर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा उनको सपोर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा उनको पैकेज देना पड़ेगा तो जो हमें पैकेज देंगे तो उससे उनका इंप्रूव्मेंट होगा तो यह political होगा, social तो नहीं होगा, legal भी नहीं होगा, political होगा यह economical होगा तो बात चली जाएगी economical पर, clear है यह वाली बात मुझे ज़रा दो एक minute, अब आप लोग क्योंकि एक book आनी है, clear है और मैं एक second में अभी present होता हूँ, इतने आप पढ़िए next question यह रहा हलो, कहां पर गड़ा है, चांदनी collection के बिल्कुल सावने, ठीक हमें झाल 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 सब दिख रहे हैं न? चलिए तो नेक्स्ट कोशन है कोन कोनसे जो फैक्टर न है उनहें इन्क्लूड किया जाता है बताएब कस्टमर सप्लायर इंटँर्मीडियियतरीस intermediaries या all of these what will be the correct answer तो माइक्रो में तो customer भी होता है supplier भी होता है intermediaries देखे हमारे जो external environment होते हैं वो दो तरह के होते हैं एक तो micro और एक macro तो जहां पर micro वाली हाती है तो उन्हें आप कुछ हादिता का क्या कर सकते हो लेकिन macro को तो आप controlling नहीं कर सकते हैं जैसे legal है political है social है technological है तो यह सारे क्या है यह सारे के सारे में तब जितने भी आप dimension of environment पढ़ते हो न वो सारे के सारे आप किसमें पढ़ते हो macro में पढ़ते हो तो इसका जो correct answer चला जाएगा वो D चला जाएगा next economic uncertainty assertion दिया हुआ है low brand and market deviation एक second देना भी देखो जरा इसको hello एक second 9083 9083 909 908348 ठीक है ना तो चलिए next question पर देखते हैं इसमें क्या क्या रहा है economic uncertainty low brand and market deviation and subdivision are just a few symbols that can be used to define the business environment economic है ना आर्थिक अनिश्चितता low brand market division है ना and subdivision यह क्या है यह कुछ symbol है जिने यूज किया जाता है किसके लिए जो आपका website वातावरण है उसको बताने के लिए समझाने के लिए ठीक है ना जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर किसी भी कोशन में आपको इंडेक्स बजट ठीक है ना market है ना या money है ना foreign exchange यह सारी चीज़ें अगर आपको कहीं पर देख जाए तो आप तुरंद वहापर एकॉनमिक लगा जाना तो आप समझ गए कि जो आपका business environment है उसके लिए एकॉनम मतलब आपका जो economic environment है उसमें क्या-क्या चीज़ें आती है ना तो आप समझे जाएंगे तो business environment is getting dynamic where changes are taking place at slow pace तो जो business environment है वो क्या है डायनेमिक डायनेमिक मतलब जो तुरंतर बदलता रहता है तो इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं जो business environment हो धीरे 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 क्या होता रहता है बदलता रहता है अब एक बात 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 तो सही है लेकिन क्या वह अराम-अराम से बदलता है नहीं यह जरूरी नहीं है कि वह अराम-अराम से बदले वह तुर resisting and threats accompanying the business environment इन में से कौन सा जो हमारा website वातावरण होता है उसको resist करने में और जो threats है उनको जाचने में मदद करता है मतलब जो आपका व्यापारिक वातावरण है उसको समझने में तक कि यह हमारे लिए opportunity हो सकती है या यह हमारे इसी चीज है इन में से जो बताती है फर्स्ट मूवर एड्वांटेज वर्निंग सिगनल या पॉलेशी फॉर्मेशन या बहुत ऑफ बहुत ए और बी अब आपका के वीस आया तो के वीस कि जब फार्म बरेगा तो आपको opportunity दिखी कि भई नहीं हाँ अब हमारे पास क्या है के वीस का एक्जाम है तो अब हमारे जो गवर्मेंट जो बहुत कर पाने क्यों है ना तो कुल मिला करके यह क्या हो गए यह warning signal हो गया कि हमेंने क्या मिल गया warning signal मिल गया कि बहुत जल्द आपको opportunities में भी convert कर सकते हो और threats में भी convert कर सकते हो चलिए आगे micro environment is related to इनमें से micro environment जो है वो किससे related है internal से external से AB या none of these तो मैंने भी आपको सही बता यही था तो आपको उमीद है वो पता होगा that is external environment तो यह हमारा क्यों हो जाएगा correct चला जाएगा next the dimension of business environment are known to be your dimension of business environment मतलब business environment के जो dimension अपरकार है वो कितने है factor of internal environment factor of external environment factor of macro environment factor of these sorry none of these factor factor की वाज़ा से यह भी factor of these होगा कोई बात नहीं ही चलो तो मैंने भी आपको क्या बता है था factor of external environment किसके factor of external environment dimension of business environment में externally होता है clear है तो आप इसको macro मतलगा कि आ जाना ठीक चलें आगे अच्छा यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर आपको topic wise है मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं पहले तो यह बता हो समय जा रहा है आपको मैं एक के question को बिल्कुल इस तरह से ले रहा हूं ताकि वो topic wise आपका पूरा का पूरा उसमें क्यों हो जाए include हो जाए है ना clear है ना तो questions में मज़ा आ रहा होगा in swat s stand forth basically जो भी business होता है उसको यह माना जाता है कि जो मारा व्यापार होता है वो चार स्तंप पर खड़ा होता है एक होता है s एक होता है w और एक होता है t और इन में से अगर कोई भी एक चीज नहीं है तो business operator नहीं हो सकता तो आप से यही पूछा है कि आप इन में से s किसको represent करता है strength को strategy को skills को यह none of these को बताईए correct answer जो जाएगा आपका वो strength जाएगा अचा मुझे ज़रा इसके full form बताओगे आप लोग swat s तो strength हो गया w किसको represent कर रहा है o किसको represent कर रहा है और t किसको represent कर रहा है बताना ज़रा comment करके next dash environment resulted in the upliftment of ban imposed on fda ban word देखते हैं साथ ही legal चले जाना यहाँ पर fda पर मत चले जाना यहाँ पर ban की बात हो रही है ban किस की ban पर क्या जाएगा legal clear है नहीं वाली बात चालिए which of the following restrictions were imposed on the international trade regulation till 1991 1991 में आपकी policy आई थी जिसका नाम था LPG इस LPG से पहले किस तरहा के जो अवरोध ते restrictions थे उनको लगाया गया हुआ था quantitative tariff licensing या all of these बताइए देखे quantitative भी थे tariff restrictions भी थे जैसे quota वागयरा जो थे वो quantitative भी थे license मतलब tax related है ना license policy भी उस वक्त बहुत जादा तो कुल में लागर के जो correct answer जाएगा मेरे बच्चे वो cd जाएगा सोरी है ना correct answer के जाएगा 25 का d तो 26 यह रहा आपके सामने how did how did the government treat the price control over various product while bringing up economic reforms जब भी सरकार को economic reforms ले करके आने होते हैं तो वो अलग अलग तरहा के जो उतपाद होते हैं उनके price control को कैसे treat करती है तो उनका promote करती है by promoting price control over various product by dismantling price control over various product by neglecting price control over various product या none of दीजे तो होगा ही नहीं अब neglect वो करेगी नहीं ऐसा तोड़ी है कि आपको किसी एक product को launch करने के लिए आप दूसरे price के price को neglect कर दोगे बिल्कुल यह तो गलत हो जाएगा इसका मतलब यह है कि क्या आप उसको promote करोगे नहीं आप क्या करोगे आप by dismantling price control over various product जो आपके अलग-अलग तरह के उतपाद है उन पर जो price control है उसको क्या कर दोगे dismantle कर दोगे ताकि आपके लिए उस product को ले करके आना आसान हो जाए next the policy related to income and expenditure is known as बताए new trade policy industrial policy monetary fiscal policy मैं यह बता देता हूँ यह policy government use करती है यहाँ पर government की बात हो रही है तो इसलिए government कौन सी policy उसकरती है fiscal policy monetary policy जो use की जाती है वो RBI के बारा की जाती है clear है यह वाली बाद चलिए आगे बढ़ते है out of the following policies in which following does the RBI keep control on the money supply RBI क्या कर रहा है money supply को control कर रहा है to get the objective of general economic policies ताकि वो general economic policies को क्या कर सके उनके उन दिश्चा को पूरा कर सके तो बताए इन में से कौन सी policies है trade policy fiscal policy monetary किसकी बात हो रही है RBI की RBI के trade policy उसकरता है नहीं fiscal policy को ने उसकरता है government industrial policy industry तो एक ही बचा चलिए आगे which one of the following is not a feature of business environment अनिश्चता होती है एक दूसरे बन निरबरता होती है complexity होती है stability नहीं यह श्यद रिपीट हो गया है न economic planning refers to जो economic planning है वो किसको refer करती है allocation of resources को manpower नहीं होगा mobilization of tax नहीं होगा tax और manpower नहीं होगा क्योंकि manpower नहीं आ रहा तो एक ही चीज़ बसती है allocation of resources को ही is a rule of thumb that managers used to simplify decision making जो managers है वो अपने किसी भी निरणय को simplify करने के लिए कौन सा rule of thumb use करते हैं sunk cost framing heuristics या none of these बताइए कौन सा सही होगा इस में से what will be the correct answer what will be the correct answer इसका जो correct answer जाएगा वो heuristic जाएगा क्या जाएगा heuristic जाएगा heuristic का मतलब क्या होता है जैसे suppose करो जैसे suppose करो कि आपका के वीएस का एक्जाम है के वीएस का एक्जाम है तो आपने क्या किया हुआ है आपने अपने बिल्कुल क्वालिफाइब करना तो आपका जो रास्ता है ना वो अपनी आपको पढ़ाने शुरू किया था जब मैंने लेक्चर्स डालने शुरू किया थे तो मेरे पास तो एक्स्पीरेंस था नहीं ओनलाइन टीचिंग का बस अब पढ़ाया था कोविड टाइम में जो जब थे इतने मोडिफाइड एमजे क्यूज को अरेंज करना आप समझ लो तो उन्हें सब वो चारी चीज है कैसे होई तो अब मैंने क्या करा मैंने डिसाइड कर लिया कि भई नहीं मुझे करना ही करना है तो उसके जो रास्ते हैं वो अपनी आप बनते चले कैसे यूट्यूब चै और उसको लेकर के 100% लेंगे कि नहीं भी अब हमें तो यही करना है तो उसका अचीव करने के रास्ते ना अपनी आप बनते चले जाएंगे इसी को क्या कहा जाता है और यह क्या होता है रूल ओफ थम होता है जैसे कहता है ना कि तुम यह काम शुरू कर दो तो कि चलेगा कि नहीं चलेगा काम करना शुरू करो चीज़ें अपनी आप क्या होती चले जाएंगी इजी होती चले जाएंगी तो वह वाली जो कहानी आती है ना वहुरिस्टिक्स में आती है क्लियर होगी यह वाली बात चलिए आगे बढ़ता है ना फर्स्ट फाइव यह प्लान ओफ इं इंप्लीमेंटेड आफ्टर दा प्लान किसके बाद इंप्लीमेंट किये जाते हैं प्लान किसके बाद किये जाते हैं प्लान किसके बाद करते हैं नहीं पूछ रहा है यहां पर पूछ रहा है कि प्लान जो होते हैं वो इंप्लीमेंट किये जाते हैं किसके बाद ऑब्जेक बतता ही है, what will be your correct answer, your correct answer will be selecting an alternative, जब आप किसी एक alternate को क्या कर लेते हो, select कर लेते हो, तो उसको क्या कहा जाता है, उसको क्या कहा जाता है, select an alternate, ठीक है, चलिए, last step in planning process is to, planning process का last step क्या है, follow up action, कि अब आप अपना जो action है, उसको क्या कर लो, follow कर लो, clear है न, next, dash is a type of plan which refers, अच्छा इसमें ने एक चीज मुझे बतता हो, एक बार process बताना जरा इसका, process of planning, कितने steps हैं और कौन कौन से steps हैं, जरा बताना, comment करना, pause कर दो, comment करो जरा, dash is a type of plan which refers to the prescribed way or manner in which a specified task is to be performed, बताइए, policy, method, program, policy, इन में से कौन से type का plan पूछा है, जो किसको, जो आपके अलग-अलग तरीकों को बताते हैं, कि आपको किसी भी काम को कैसे करना है, किस तरीके से करना है, तो जहां पर भी कैसे करना और किस तरीके से करना है, वो वाली बात कौन से आ जाती है, method कि आपके पास पढ़ने के अलग-अलग method है, तो आप कौन सा, आप जो है एक्वायर करते हो ताकि आप उस काम को कर सको estimated cash inflow और outflow budget cash का inflow और outflow तो budget मी होगा इसके लावत तो कहीं होगा नहीं development of a new product is a जब आप किसी भी product का नय development करते हो यह develop करते हो तो वो प्रोसेजर में आता है policy में आता है strategy में आता है यह program में आता है यह सारे के सारे types होते है हमारे जो types of plan है वो दो तरह के है एक तो single used और एक standing जैसे आपका budget है क्या है budget है तो budget आपका एक बार क्या होगा बनाया जाएगा और वो एक ही बार काम में आएगा आप उसका use दुबारा नहीं कर सकते है जैसे suppose करो आपने kv s b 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 किसके लिए करोगे यूपी पीजी टी के लिए strategy परपेर करोगे और दोनों के लिए आपको same strategy काम नहीं कर सकती तो यही budget वाली कहानी है और standing में clear है न और standing में क्या आता है standing में जो आपके continue चलते रहते हैं जैसे rules तो इनमें आप modification न करते हैं तो तो यह वाली कहानी है तो अब बताइए जब आप नया product develop करते हो तो आप वो procedure कहलाता है policy कहलाता है strategy कहलाता है program कहलाता है strategy clear है next example of single use तुरंथ ही आ गया पताइए single use plan कौन कौन सा है budget, program, policy procedure, method, rules तो अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा last question तो आपको पता चल गया होगा ये वाला, ठीक है तो कुल में ला कर गया, अब आप देखरो planning में जितनी भी चीजें है वो सारी की सारी चीजें मैंने आपको mcq format में present कर दी है, तो अब आपकी ये वाली query है न कि भाई हमारा content नहीं हो पाया तो वो खतम कर दिये मैंने बिल्कुल मैंने हर एक topic, जो जो topic रहे गए थे, detailed discussion के साथ वो सारी की सारी discussion मैंने आपकी mcq में की है समझा रहा है ना तो अच्छे से preparation करो definitely अपने आपको बिल्कुल इस तरीके से मत रखो यह नहीं होआ, वो नहीं होआ जितना हो रहा है ना, उतना करो अगर आप लोग अब इस time पर excuse दोगे ना कि यह नहीं मिल रहा वो नहीं मिल रहा, यह नहीं हो रहा तो trust me न, मतलब गाड़ी पीछे रह जाएगी आपको जो गाड़ी मिली है आप जिस गाड़ी में बैटे हो, जो ड्राइवर मिला है, जो लोग मिला है, उन्हीं के साथ बैट करके, अपनी जर्नी को अच्छा बनाने की कोशिश करो, ताकि आप अपने जो गोल हैं, उनको successful अचीव कर सको और अपनी मंजिल पर पहुंच सको, objective मंजिल पर पहुंचना है कैसे पहुंचे हैं, doesn't matter, matter क्या कर रहा है, matter KVS करता है, कि KVS अचीव हो जाए, कैसे होगा उससे फरक नहीं पड़ता, थोड़ा सा extra effort अगर डालना पड़ रहा है, तो डाल लो, सबजी को tasty बनाने के लिए, थोड़ा सा effort जादा करना पड़ता है, बस और क्या है, तो ऐसी ह कि अगर आपको स्वादिस त्वादिस चीजें खानी है, थोड़ा सा effort तो आपको करना पड़ेगा, और अगर आपको KVS के result का स्वाद चकना है, तो definitely सी बात है, तो effort आप सोच लो, कितना करना पड़ेगा, और आपका simultaneously उसमें effort कितना जा रहा है, तो जब आप दोनों में comparison करोगे, तो आपका deviation निकल करके आजाएगा, कि यहां इतना हम चाहते हैं, इतना हो पा रहा है, तो बाकी को उसको पटरी पर लेकर के हो, समझ रहे हो, आप business के बच्चे हो, management करते हो, पटर रहे हो, चली आगे बढ़ता है, यह वाला question होगे हमारा, developing promises reflect dash about the future that the manager is required to make about the future, ज developing promises होती है, वो किसको reflect करती है, जो manager को बताती है कि उसको भविश्य में क्या चाहिए, तो premises का मतलब क्या होता है, premises का मतलब होता है कि भावी भविश्य में हमें किनकिन चीजों की आविशकता होने वाली है, उनको पहले से क्या करके रखना, arrange करना, ठीक है ना, पास समझ में आ रही है, तो decision, forecast, result, assumption या A और C, तो कोई निरने ले लेना, भावी चीजों के लिए आधार नहीं हो सकता, आपने निरने ले लिया, तो जरूरी थोड़ी है काम ही कर जाएगा, नहीं हो सकता, forecast and result, result पर कहां से पहुँच गए, अभी तो बहुत काम करना बाकी है, तो जब यह हो गया, खतम, तो यह भी खतम हो गया, तो एक ही ही बचा, assumption, तो अगर नहीं भी आता होगा, तो थोड़ी बहुत चीज है, लोजिकली लगाओगे, तो हो जाएगा, अपने आपको बिलुकुल business minded centric कर लो, business करते हो बिलुकुल, we are like just entrepreneur, planning and going with flow, दोनों सेम है, different है, कह नह ही सकते हैं या, none of these, all of these, क्या फरक पड़ रहा है, यह दोनों तो नहीं होंगे, बता दो इन में इस से कौन सा है, planning and going with flow, एक तो होता है particularly plan करना, 15 दिन है, 15 दिन हमने plan कर लिया, यह, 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 वैसे हम करते से ले जाएंगे going with flow इन में से ये दोनों सेम sound हो रहे हैंगा, plan करना strategy बनाना, ठीक है न कर लेंगे, हो जाएगा, जैसे जैसे समय बीतेगा, अपनी आप सब हो जाएगा हो ना होगा तो हो जाएगा, नहीं होगा, तो नहीं होगा इससे ज़्यादा क्यों होगा, बताइए, अंदर है या नहीं है, अंदर है, डिफरेंट है, दोने दूसरे से, next assertion दिया हुआ है, planning bridges the distance क्या planning दो जगा, मतलब यहाँ पर मैं खड़ा हूँ और यहाँ पर मैं पहुँचना चाहता हूँ, तो इनके बीच की दूरी को क्या वो bridge कर देता है, उस gap को भर देता है, बात तो सही है, planning का मतलब यही तो होता है, अगर आप देखें, तो आपका एक organization है, और यह जो organization है, वो zero से शुरू हुआ, आप धीरे-धीरे-धीरे decline होना शुरू हुआ, आप फिरे-धीरे-धीरे-धीरे फिर decline होना, आप फिर आगे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे क्या करने लगे, grow करने लगे, अब जब आप grow कर रहे हो, तो मुझे एक बात बताओ, आप यहीं तो जाना चाहते हो, आप यह level के थुरू पहुंचे बोलो हां किये ना तो बात तो सही है अब आगे क्या कह रहा है वो देख लेता है प्लानिंग इंक्लूद्स गेटे सेटिंग गॉल्स एंड जैनरेटिंग अप्रोप्रियेट सोर्स ऑफ कोर्स तो अचीव दीज उस गोल को कैसे अचीव कर सकते हैं है ना तो वो प्लानिंग में इंक्लूद्स हाँ होता तो है बात बिल्कुल सही है बात गलत नहीं है लेकिन हम वहां पहुंचना चाहते हैं और वो गोल उसका कारण है यह गलत है तो डी जो है वो गलत हो जाए बदब सही हो जाएगा इसके रिकॉर्डिंग strategy is derived from strategy कहां से आती है objective से kbs गोल है objective है अब strategy मनेगी है clear है कहां नहीं समझ आ गई next the strategy is a comprehensive plan which will not include in dimension जो strategy है वो comprehensive plan है विस्तरत plan है जिसके में क्या चीज़ें involved नहीं होती है डेटर्माइं लॉंग-टर्म अबजेक्टिव बिल्कुल होते है बाई strategy में लॉंग-टर्म अबजेक्टिव नहीं होंगे बिल्कुल होंगे क्या हम particular course of action को selected नहीं करते है बिल्कुल करते हो साब बिल्कुल करते हो allocate resources बिल्कुल develop promises नहीं करते हैं बिल्कुल करते हो developing promises तो इसका option the answer which the management seeks to achieve by its operation नहीं यह गलत हो जाएगा यही इसका सही answer होगा चलिए which of the following factor does not affect wage and salary structure इन में से कौन सा factor wage और salary structure जो है उसको affect नहीं करेगा demand and supply cost of living job rotation या job requirement demand and supply आप 10 गंटी की जगा 12 गंटे काम करने लगए तो आपका wages और salary effect करेगा बिल्कुल करेगा cost of living पहले आपका अगर 50,000 में चलता है ताब 25,000 60,000 में भी नहीं चलता है एफेक्ट करेगा job requirement पहले आप 10,000 की नोकरी करते थे अब आपको 40,000 की नोकरी करनी है या आप 20,000 की 25,000 की करनी है अब आपको 70,000 की करनी है job requirement के विएस की भी तो job requirement है क्यों है उसकी salary की वज़े से बगर suppose करो अगर KVS की salary आज आपको 20,000 या 15,000 रुपे मिलनी शुरू हो जाए तो भी KVS में जाओगे बिल्कुल नहीं जानेगे हो job requirement क्यों है क्योंकि वहाँ पर salary अच्छी है facilities है तो ये सारी चीज़ें affect करती है लेकिन हाँ job rotation affect नहीं करती है जैसे आज आप किसी organization में काम कर रहे हैं वहाँ पर आपको 15,000 ही मिल रहा है या 16,000 ही मिल रहा है तो अभी आपका कोई effect नहीं पड़ेगा क्लियर है चलिए next a manager can prepare sound plan only if he has कोई व्यक्ती एक sound plan का मतलब क्यों आपको है sound सुनने वाला नहीं है कभी music वो वाला memes चला दो music तो sound plan क्या है एक ऐसा plan जहाँ पर आपकी जो strategies है आपकी जो preparation है आपका जो एक motto है आपका जो objective है वो बिलुकुल पूरी तरह से क्या होज़े प्रपेर होज़े एक ऐसा plan तयार करना जहाँ पर आप अपना जो KVS exam है उसको बिलुकुल क्वालिफाई कर डालो वो क्या होता है sound plan होता है तो sound judgment इमेजिनेशन या all of these पताइए पहले तो sound judgment कि हाँ बही मुझे पढ़ना है आठ गंटे पढ़ना है दस गंटे पढ़ना है बारा गंटे चोदा गंटे पढ़ना है पढ़ना ही पढ़ना है sound judgment निरने ले लिए कि यह मुझे कर नहीं करना है आप देख रहो क्या-क्या चीज़े हो सकती है कहीं कोई शादी तो नहीं आ रही है कहीं कुछ ऐसा तो नहीं हो रहा है प्रपरेशन इतने टाइम तक पहले करनी है रिविजन यह फॉर साइट इमेजिनेशन होगा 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 मैंने आपको पीछे भी बताया था जब आप कंटिनियूसली किसी एक चीज़ के पर काम गरते रहते हो काम गरते रहते हो तो चीज़ ओटोमेटिकली क्या हो जाती है सक्सीड हो जाती है इमेजिनेशन, इमेजिनेशन में जीणा, कई बार लोग कहते हैं कि, इमेजिनेशन में क्यों जाँड़ो, अच्छों कुछ बाइ, जब तक आप KVS चीज को उसके लिए, इमेजिनेशन पावर का होना, ज़रूरी है, पहले यह आप देखते हों, कि हाँ भी मैं हो रहा हूँ तब आप उस पर काम करते हो कि हाँ भी थोड़ा सा effort और अगर लग जाए तो बात बन जाएगी यह वाली कानी होती है तो सारे ही सही आ रहे हैं ना चलिए M.B.O. refers M.B.O. की full form दे ना जरा इसकी full form दे दो और इसको किसने प्रपाउंड किया था वो भी बता दो M.B.O. किसने दिया था यह दोनों comment कर दो फटापट से तो assessing the operation performance quality और none of these तो M.B.O. किसके लिए होता है performance के लिए होता है next statement दिया हुए it is a significant feature of human that he plans significant feature है जो human क्या करता है प्लान करता है अब प्लान is a trap to capture the future achieve करने के लिए तो आप प्लान कर रहे हो तो दोनो statement कैसे हो गए बिल्कुल सही हो गए next smart अहाँ smart तो तुम लोग बिल्कुल बहुत smart हो बताव suitable measurable, actionable, rewarded, timely specific, measurable, actionable, resource, or timely standardized, measurable, achievable, rewarded, or timely specific, measurable, achievable, rewarded, or timely family बताईये क्या होगा सारे ही सही लग रहे हैं सारे ही सही लग रहे हैं बताईये आपका KVS specific है आप जब exam दोगे तो अपनी आप performance चेक करोगे फिर आप अपने exams को क्या कर लोगे, achieve कर लोगे आपका result निकल करके आएगा, आपके लिए reward होगा और आपके आद में जोइनिंग लेटर टाइम से आजाएगा, timely होगा इस से ज्यादा बेस तरीका मुझे नहीं मिला आप लोगो को इसको समझानेगा तो मैंने यही उठा लिया, चलो, आगया आजाओ वाट इस अफर्स स्टेप अफ मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का फर्स स्टेप काम सह है controlling, setting objective, planning or decision making, planning, planning, organizing, stopping, directing or controlling. है नहीं, दा बेसिक रोल अफ इस्ट्रेटेजी इस तू प्रोवाईड, बादा यह, strategy, direction for action, setting procedure, direction for control, direction for motive, strategy, action मैं आजो तो रहन्द इस्ट्रेजी त्यार होगी अब तो कर डालना है तो direction for action, next, last आज का, which plan is used for activities that occur regularly over a period of time, बार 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 वो क्यों होती ही रहती है, चलती ही रहती है, चलती ही रहती है, कौन सा planning कैसा है, जिसमें, एक time के बाद तुरंत क्या होता रहता है, वो continuous चलता रहता है, that is called follow up action, एक सेक्ड, एक सेक् which plan is used for activities that occur regularly over a period of time, ये बाला हो जाएगा, गलत, follow up action क्यों होगा, standing plan होगा, standing plan होते हैं, जो बार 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 क्या होते रहते हैं, repeatedly चलते रहते हैं, clear है, clear है ना ये वाली बात, चलिए, तो इसी के साथ, आज का जो correct एक मिनट रुखो, which plan is used for activities that occur regularly over a period, ये बाला भी गल्प नहीं नहीं, इसमें last वाले में गड़बड़ों नहीं थी, single use plan, over a time period of time, जिसे budget है, तो हर बार क्या होगा, वो बनता रहेगा, तो ये वाली कानी सह है, इसका option सही जाएगा, clear है, चलिए, तो यहां तक आपका जो है planning और हमने business environment कर लिया है, जितने भी topics से सारे हमने include कर लिया है, तो फटा फट से video को like, और channel को share कर दो, video को भी share कर दो, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग क्या हो सकें, connect हो सकें, और quiz के लिए जुड़ करेंगे, करते रहेंगे, आप लोग अधी का मंतरा पर बने रही है, ठीक है, preparation बहुत जबरदस्त करेंगे, कुछ और भी चीज़े सूची है, hopefully वो time से attempt हो जाएंगी, ख्याल रखिए, खुश रहेंगे, मिलते हैं कल, एक नए वीडियो के साथ, जाहेंद, वीडियो को like, channel क को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिया, और आप वीडियो को share कर दीजे, फटावर्ट से सभी जगा पर, जाहेंद,